हाई गाईज श्वागत है आपका मेरे यूटूब चैनल पर गाईज आज हम लो क्लास 12 हिंदी से मॉस्ट इंपोर्टेंट ओब्जेक्टिव कोशन और इसका एंसर पर हैं गाईज यह सारे कोशन साइन्स आर्ट और कमर्स तीनों ही छात्रों के लिए अत्यांत महत्पूर हैं गाईज यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें किम्झे इस चैनल के माध्यम से आज से क्रैस को सुरू किया जा रहा है यदि आप इस चैनल पर बने रहते हैं तो परिच्छा के समय तक आपके सभी पीसरों का अब्जेक्टिव और सब् तो सबसे पहला प्रश्ण है और जिनारिस्वर का किस विद्जा से संबंध है यह और जिनारिस्वर कों सा विद्जा है तो आपका एंसर होगा और जिनारिस्वर एक निबंध है अगला है रविंद्र का संदी विछेद क्या होगा और जानने की इच्छा रखने वाले को क्या करते हैं जानने की इच्छा रखने वाले को क्या करते हैं और जिग्यासा जिग्यासु जिजी विसा या ज्यानकार तो आपका एंसर होगा जिग्यासु कहते हैं जानने की इच्छा रखने वाले को अगला है जैसंगर प्रसाद किस वाद से संबंदित रशनेकार है जैसंगर प्रसाद किस वाद से संबंदित रशनेकार है और सने छैवाद प्रगतिवाद प्रयोगवाद या नई कविता तो आपका एंसर होगा छैवाद से संबंदित रशनेकार है जैसंगर प्रसाद आप परसाद, फिर आता है पंत, फिर आता है निराला और वर्मा, ये चार कभी हैं जो च्छाइवादी हैं, परसाद का मतलब जयसंगर परसाद, पंज का मतलब सुमित्रा अन्रपंत, और निराला का मतलब सुर्यकांत्रिपार निराला और वर्मा का मतलब महादेवी वर्मा, इन चार कवी का नाम याद रखिए जो छायवादित थे परसाद, पंत, निराला और बर्मा अगला है कवितावली के रशनकार हैं कवितावली के रशनकार कौन हैं और सने जायसी तूसिदास, कवितावली के रशनकार हैं तो आपका एंसर हो जाएगा तूसिदास कवितावली के उनको विदूर अगला है चीरी मार कौन से समास है और से ने तत्पुरूस करंधार बहुगड़ी या द्वंद तो आपका इंसर होगा तत्पुरूस समासे चीरी मार अगला कोशन है शाहित लहरी किन की रचना है और से जाइसी के शुर्दास के कबीर दास के या तुलसी दास के तो आपका इंसर होगा शुर्दास की रचना है कबीर शाहित लहरी अगला कोशन है प्रगती और समाज किन की रचना है और से बाल कृष्ण भट नामवर सिंग दिनकर या चंदर सर्मा गुलरी तो आपका इंसर होगा और भी नामवर सिंग प्रगती और समाज की रचना नामवर सिंग की है एक लिख और एक पत्र के लिखक कौन है एक लिख और एक पत्र के लिखक कौन है अगला है उसने कहा था सिर्सक का कहानिकार कौन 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 है उसने चंदर सर्म गुलेरी प्रेम चंडर मुहाराकेश यसपाल तो आपका एंसर हो जागा चंडर सर्सार्मा गुलेरी उसने कहा था कि रस्मेकार है अगले निर्मे से कौन उसने कहा था सिर्सक कहानी का नायक है उसने कहा था सिर्सक कहानी का नायक कौन है उसने बजीरा सिंग लहना सिंग अगला कुशन है उसने कहा था किस प्रकार की कहानी है उसने कहा था किस प्रकार की कहानी है ओक्सने धर्म परधान शरित्र परधान भाव परधान या इनमें से कोई नहीं तो याद है कि उसने कहा था एक भाव परधान कहानी है एक भाव परधान कहानी है ओक्सन इसमें सी धर्म यूग समहालोचक कासी नगरे प्राशनी पत्रीका या हिंदी प्रदेप तो आपका एंसरोब अपसन नमर डी हिंदी प्रदेप अपका सही है अगला है बाल किष्ण भट की रचना बाचित है बाचित क्या है अगला है कोशन ओस सदा नीरा के लिखक कौन है अगला है अगला है बाल किष्ण नीरा को नामित बना कर लिखा गया है अगला है और जिनारिस्वर निबंध कब प्रकासित हुआ था और नारिस्वर में बंद कब प्रकास कित हुआ था उनिसे 46, उनिसे 61, उनिसे 57 या उनिसे 52 तो आपका एंसरों का अफसन नमर दी उनिसे 52 में प्रकास कित हुआ था और नारिस्वर अगला है दिनकर को किस कृती पर भारतिय ग्यान पीट पुरसकार मिला था दिनकर को किस कृती पर भारतिय ग्यान पीट पुरसकार मिला था ऐफ्तन एक कुरुण छेतर, उर्वसी, रस्मिरती या रेनु का तो आपका एंसरों का अफसन नमर दी उर्वसी के लिए ग्यान पीट पुरसकार मिल था दिनकर जी को आपका अपसन 20 सही है अगला रोज सिर्सक कहानी के कहानी कार कौन है? अगला कुछन है भगस ने कैसी मिर्टु को सुन्दर कहा है? अगला सिपाही की मासिर्षक एकांगी का सबसे ससक्त पात्र कौन है? सिपाई की माज सिर्फ कहानी का सबसे ससक्त पात्र कौन है या पात्र होगा सब पात्र कौन है और सने बिशनी मानक मुनी या इन वसे कोई नहीं तो आपका एंसर बिशनी ससक्त पात्र है अगला है बिशनी और मुनी को किसी परतिक्षा है तो आपका एंसर होगा मानक को चिठी की मानक के चिठी है मानक के चिठी होगा मानक के चिठी की उपर दिक्षा है ठीक है तो आपसन देख लेंगे उसमिला मानक के चिठी होगा मानक के चिठी की उपर दिक्षा है ठीक है अगला नामर्ण सिंग के गुरु कौन थे अगला है नामर्ण सिंग के गुरु कौन थे अगला है नामर्ण सिंग किस पत्रिका के शंपा तक रहे है अगला है नामर्ण सिंग किस पत्रिका के शंपा तक रहे है अगला है नामर्ण सिंग किस पत्रिका के शंपा तक रहे है अग में से कोई नहीं तो आपका इंसरों का अलोचना के शंपादक रहे हैं अगला है जुठन किनकी आत्म कथा है जुठन किनकी आत्म कथा है अगला है जुठन के हेड़ मास्टर का नाम क्या है जुठन के हेड़ मास्टर का नाम क्या है जुठन के हेड़ मास्टर का नाम क्या है आपका इंसर हो जाएगा कली राम आपका इंसर हो जाएगा कली राम है ठीक है अगला है हस्ते वे मेरा अकिलापन के लिखक कौन है हस्ते वे मेरा अकिलापन के लिखक कौन है अज़े सिर्शक कहाणि के कहानिकार कौन है तो आपका अज़े सिर्शक कहाणि के कहानिकार कौन है उजय प्रकास हैं तिरिच सिर्च कहानी के कहानी कार अगला है तिरिच है तिरिच क्या है अपसान है एक उप्योगी जन्तू एक विसहिन जन्तू एक विसायला और भयानक जन्तू इन में से कोई नहीं तो आपका इंसर हो जाए एक विसायला और एक भयानक जन्तु है तिरिच अगला है तुलसी दास कैसे कभी है तुलसी दास कैसे कभी थे अफसन है समयवा वादे समन्वा यादे प्रिठक्टा वादे छावादे रहस वादे तो आपका एंसर हो जागा समन्वा वादी है तुलसी दास कभी अगला कवहुक अब आवसर पाई यहाँ अब शंबोधन किसके लिए है अगला भक्त माल किसकी रचना है अगला नाभादास, सुर्दास, तुलसिदास या कबिर्दास अगला कुशन है शुगनी साहु पडिवार का किन से संबन्ध था अगला है योरप के लोगों में बात करने का हुनर है या किस ने कहा था अगला सच है जब तक मनस बोलता नहीं तब तक उसका गून दोस्त प्रकट नहीं होता या किस ने लिखा है अगला सच है जब तक मनस बोलता नहीं तब तक उसका गून दोस्त प्रकट नहीं होता या किस ने लिखा आफसने मल्यज गुलेडी बाल कृष्ण भट या प्रेंचंड तो आपका एंसर हो जागा आफसन नमर सी बाल कृष्ण भट ने या कहा है या लिखा है कहिए बुद्ध का कांटा बुद्ध का कांटा शुक में जीवन या तिरीच तो आपका एंसर हो तिरीच चंड़ सर्मा का लिखा हुआ नहीं है अगला है कौन से रशनेकार बिहार से संबंदित नहीं है कौन से रशनेकार बिहार से संबंदित नहीं आफसने जगधिस चंडर जैसेंकर प्रसाद, रम्धारी सिंधिनकर या समसेर बहादूर सिंग तो आपका एंसर अफसर नमर डी समसेर बहादूर सिंग यह जो बिहार से समझने नहीं है अगला है करवक में कौन सी बात पाई जाती है करवक में कौन सी बात पाई जाती है अफसर प्रेम की महिमा इस्व 9211 होना मुहावड़े का अर्थ क्या है 9211 होना मुहावड़े का अर्थ क्या आफसने भाग जाना छिप जाना प्रेम करना सो जाना तो आपका एंसर रो आफसन नमर ए 9211 हो जाना या ठाथ भाग जाना अगला नाक का बाल होना मुहारे का अर्थ है नाक का बाल होना मुहारे का अर्थ क्या है आफसन घ्रिना करना प्रिय होना दूर तक देखना इर्ष्या करना तो आपका एंसर होगा आफसन और भी प्रिय होना बाल नाक का बाल होना अर्थात प्रिय होना अगला है सिक्टिष का संदि attracting किया है कि रात का की लूम क्या है रात का विलूम क्या है सुबह दीन सवेरा यदो पहर तो आपका IN ao Можно सब्सक कर देन रात का बिलूम Все संदम बताएं फ्लोग का विसेशन बताएं snवा तो आफ का एनसर जैगा लोकिक लोकiforn लुक ना किए Помारत है छै है पुरुस का भिलूं मिस्तरी होगा और जो नाडि महिला है। पारियर्जी सब्द है ठीक है इस तरीका अगला है महोसे का संदी विषिद क्या है मह जोर उत्साओ महा जोर उत्साओ महोत जोर उत्साओ या महोता जोर उत्साओ तो आपका इंसर हो महा जोर उत्साओ महोसे का संदी विषिद है अगला संतोस का संतोस क्या होगा संत जोर्टोस सम जोर्टोस सब जोर्टोस या संत जोर्टोस तो आपका एंसर होगा सम जोर्टोस संतोस अगला है पानी का पारवची सब्द है और से तराव सर नीर या नदी तो आपका एंसर होगा नीर पानी का पड़ सब्ड नीर है बुराई में कौन सा पड़ते है और आपसद ई, राई, आई या ओई तो आपका एंसर होगा आई बुराई में आई पड़ते है अगला चक्रपानी कौन सा समाँ से और आपसद बहुबढ़ी त्वंद द्रगू या तक प्रूस तो आपका इंसर होगा यह बहुगरी समा से चक्र पानी अगला दिगज किस संधी का उदाहन है और से शुषण संधी बेंजन संधी, विसर्ग संधी इनमे से कोई नहीं तो आपका इंसर होगा बेंजन संधी का उदाने दिगज अगला है रात दिन को समा से अफसेन बहुप रही द्वन्द दिगू या तप्रुस तो आपका एंसर होगा या द्वन्द समा से रात दिन अगला है दूज का चान होना मुहाड़ा का अड़्थ है option है प्यारा होना बहुत दिन पर दिखाई देना सुन्धर होना या प्रेम करना तो आपका answer option और भी बहुत दिन पर दिखाई देना दूज के चांद का मुणावड़कार्थ है अगला नया का बिलोम क्या है option पुराना प्राचिन गंदा या फटा तो आपका answer होगा पुराना नया का बिलोम पुराना होगा अगला है ग्राम का वी सेशन बताएं तत जुर्लीन तमर जुर्लीन या तंजुर्लीन तो आउपका अगला है चंद्रमा का परियोधी सब्द क्या है और समय चांदनी, राजा, रोहित या शसी, तो आपका इंसर होगा अफ़नेंण म गर जाँगा तो आपका अश्र होजागा आप्र आपसन का कि अगला कोशन एक कॉनक का अर्थ क्या है कॉनक का अर्थ क्या है अफ़र ने चांदी सोना बादल या नदी तो आपका एंसर हो जाएका अवर। करनक कार्थ सोना होता है तो चलिए आज का मॉस्ट इंपोर्टेंट जो अब्जेक्टिव हिंदी का जथा यही पर खतम हो जाता है आप मेरे च्छामें बढ़ रहे हैं ताकि मैं आपको सारे भी सेका मॉस्ट इंपोर्टेंट अब्जेक्टिव कोशन बता सकूँ तो चलिए आज के लिए पिर मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद जय हिंद जय भारत